जब मुक्ता ने मिहीर के इस रवाईय को देखा, वो और देर तक चुप नहीं रह सकती थी। उसने मिहीर से सवाल करते हुए कहा, मिहीर, तुम अपनी मा से इस तरह बात कैसे कर सकते हो? लेकिन मुक्ता के इस सवाल का जो जवाब मिहीर ने दिया था, उसे मुक्ता ने बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं किया था। मिहीर के उस जवाब को सुनकर मुक्ता हैरान हो गई। एक पल के लिए तो मुक्ता को अपने कानों पर विश्वास ही नहीं हो रहा था। मिहीर ने मुक्ता के सवाल पर रियाक्ट होते हुए कहा मुक्ता, stay out of it, वो मेरी मा नहीं है अपनी ये बात कहते हुए मिहीर बहुत ही ज्यादा इंपलसिफ हो गया था मुक्ता मिहीर के इस बात पर यकीन नहीं कर पाई तो उसने एक नजर मिसिस नीलम राइचंद की ओर देखा मिहीर के उन चुबने वाले शब्दों को सुनने के बाद भी मिसिस नीलम राइचंद के चेहरे पर कोई बदलाव नहीं था वो अभी भी उनसे हुई एक नॉमल और चोटी सी गलती के लिए शर्मिंदा फीड कर रही थी इसलिए मुक्ता को इस बात की अश्योरिटी हो गई कि मिहीर गुसे में कुछ भी अनाब शराब नहीं कह रहा था और वो दंग रह गई मुक्ता ने इस सब के बारे में सोचते हुए मन ही मन में कहा मिहीर ने पिर अपनी बात को कॉंटिन्यू करते हुए कहा मिहीर की कही ये बात सुनकर मिस्स नीलम राइचंद की आँखों में दर्द उतर आया लेकिन उन्होंने इस तरह अपनी आँखे चब की मानो खुद को ही समझा रही हो मिस्स नीलम राइचंद ने एक गहरी सांस ली और उनकी यूजवल स्माइल के साथ मिहीर और मुक्ता को देखकर प्यार से बोली तुम दोनों थोड़ी देर बाते करो और फिर नीचे खाना खाने के लिए आ जाना लेकिन ज्यादा देर मत लगाना अपनी ये बात कहने के बाद मिहीर और मुक्ता का जवाब सुने बिना ही मिस्स नीलम राइचंद वहाँ से निकल गई उन्हें जाते हुए देखके मुक्ता के दिल में नर्मी आ गई मैं तो आज नीलम आंटी से पहली बार मिल रही हूँ वो मुझे ठीक से जानती भी नहीं और मिहीर ने मेरे सामने अपने फैमली इशूज ओपन अप कर दिये वो पर से नीलम आंटी को बहुत बुरा भला भी सुना दिया मिहीर को ऐसा नहीं करना चाहिए था लेकिन जिस तरह मिहीर रियाक्ट कर रहा है मुझे लगता है कि वो भी बहुत हर्ट फील कर रहा होगा मुझे उसके फैमली मैटर्स के बारे में कुछ भी नहीं बता हो सकता है कि बहुत सी ऐसी बाते हो जिनकी वज़ा से मिहीर ने ऐसा बियेव किया मुक्ता ने मिहीर के बारे में सोचते हुए मन ही मन में कहा मुक्ता ने देखा कि मिसिस नीलम रायचंद की जाने के बाद मिहीर जाकर अपने बैट पर बैठ गया उसने दोनों हाथों में अपना चैरा चिपा लिया था मुक्ता ने कुछ सोचा और फिर मिहीर के करीब जाते हुए अपने घुटनों पर बैठ गई मुक्ता ने हलके से अपना हाथ मिहीर के कंधे पर रखा और उससे बोली मिहीर क्या तुम ठीक हो? क्या तुम बात करना चाहोगे? पहले तो मुक्ता डर गई थी कि अगर मिहीर बास्केट बॉल माच वाले दिन जैसे रियाक्ट करता लेकिन पिर भी उसने एक बार मिहीर से बात करना सही समझा जब मिहीर ने मुक्ता की चुओन को महसूस किया, ना चाहते हुए भी उसने अपने चेरे से हाथ हटा लिये मुक्ता ने जब देखा कि मिहीर की आँखें भरी हुई थी, वो अजीब महसूस करने लगी इससे पहले कि मुक्ता मिहीर को कमफर्ट करने के लिए कुछ कह पाती मिहीर ने उससे कहा तुम भी बहार निकलो, मुझे थोड़ी देर अकेले रहना है मिहीर की बात सुनने के बाद भी मुक्ता वही बैठी रही जब मिहीर ने देखा कि मुक्ता उसकी बात नहीं मान रही थी तो उसकी आँखों में गुसा उतर आया कुछ सोचने के बाद मिहीर ने इस तरह मुक्ता को देखा मानो उसके वहाँ होने को मुश्किल से बरताश कर रहा हो मुकता, अगर तुम चाहती हो कि मैं तुम पर भी गुसा करूँ, तो यहीं बेठी रहो इस बार मिहीर की आवाज में रूखा पन था मुकता ने मिहीर की बात फाइनली मान ली और वहां से चली गए नीचे जाने के बाद मुक्ता ने देखा कि अभी भी सब मिहीर और उसके आने का वेट कर रहे थे वैसे तो मुक्ता खुद ही कुछ बात करने के मूड में नहीं थी लेकिन जब उसने सबकी आखों में इंतिजार देखा तो वो मुस्कुराते हुए उनके पास जाने लगी सर नीलम आंटी मिहीर को थोड़ी नीन आ रही है और उसे भूग भी नहीं थी तो इसलिए उसने कहा है कि हम सब खाना खालें वो अगर रात को उड़ गया तो वो खाना खालेगा मुक्ता की बात सुनकर मिसिस नीलम राइचंद ने कहा आरे ऐसे भूके पेट कैसे सोईगा मैं उसके लिए उपर ही खाना ले जाती हूँ मिस्स नीलम रायचंद की मिहीर के लिए इतनी फिक्र देख कर मुक्ता को बहुत ही इमोशनल फील हो रहा था उसने कुछ सोचा और उसने नीलम आंटी को इंसेस्ट करते हुए कहा आंटी, जाने दीजिए वैसे भी आज कॉलिज के बाद हमने कैंटीन में छोले कुल्चे खा लिये थे शायद इसलिए मिहीर को भूक नहीं होगी, हाँ परिशान मत होए मुक्ता की बात सुनकर दीन रायचंद ने भी अपनी वाइफ से कहा हाँ नीलम, जब मिहीर को भूक लगेगी, वो खाना खा लेगा जिस तरह से दीन रायचंद और मुक्ता ने उन्हें कहा था मिसिस नीलम रायचंद भी बैट गई और खाना खाने लगी जब मुक्ता और बाकी सब ने अपना डिनर शुरू किया दीन रायचंद कुछ सोचने लगे, उनकी नजर मुक्ता पर पड़ी और उसके बारे में सोचते हुए दीन रायचंद ने मन ही मन में कहा ये लड़की बहुत ही समझदार है, एक तो जब से ये आई है मैंने मिहीर में कुछ पॉजिटिव बदलाव नोटिस किया है बाते करते ही उनकी वाइफ मिस्स नीलम रायचंद के चेरे पर एक मुस्कान आ गई थी साथ ही बाकी सब भी बहुत हसी मजाग करते हुए डिनर कर रहे थे ये सब देखते देखते डीन रायचंद थोड़ी देर पहले हुए इंसिडेंट के बारे में सोचने लगे अभी नीलम के हाथों जो गलती हुई उसके बाद मिहीर हमेशा की तरह गुस्सा पकड़ कर अपने कमरे में बैठ गया होगा मुकता भी उपर ही थी और जिस चेरे के साथ नीलम नीचे आई सरूर मिहीर ने उसे कुछ भला बुरा सुनाया होगा लेकिन मुकता ने नीचे आकर पूरा माहौल नॉमल कर दिया यहाँ तक कि नीलम को भी समझा दिया मुझे मानना पड़ेगा कि मैं इस लड़की के बारे में गलत था मुकता के बारे में सोचने के एक नए नजरिये के साथ आज का ये डिनर खत्म हुआ था सबके जाने का भी वक्त हो गया था लेकिन अब तक मिहीर नीचे नहीं आया था सबको बाई कहते हुए मिसिस नीलम रायचंद थोड़ी देर पहले हुई बात भूल ही गई थी काव्या तुम्हारी मौम की तब्यत का ध्यान रखना और माईरा मिसिस ओब्रॉई से कहना कि मैं अगली किटी पार्टी में आने की पूरी कोशिश करूँगी मिसिस नीलम रायचंद की कही इस बात पर काव्या और माईरा ने हामी भर दी मिसिस नीलम रायचंद ने फिर मुक्ता और प्रखर के पास आते हुए कहा मुक्ता, मुझे तुमसे मिलकर बहुत ही अच्छा लगा मिहीर के साथ मुझसे मिलने के लिए आती रहना मुक्ता ने उनकी बात पर हां में अपना सर हिला दिया और प्रकर, मैंने अजय से सुना है कि अगली वीक से तुम लोगों की एक्जाम्स शुरू होने वाले है तो मस्ती ही मत करते रहना, पढ़ाई पर ध्यान दो, ठीक है अपनी नीलम आँटी की कही ये बात सुनकर प्रकर ने कहा जी आँटी, मैं पढ़ाई ही करूँगा, आप मेरा रिजल्ट देख लेना कह देना, अपना खयाल रखो, और ज्यादा एक्जोशन करने की कोई जरूरत नहीं है जब इशान ने देखा कि मिस्स नीलम राइचंद उसके लिए फिक्रमद हो रही थी तो उसने बहुत ही रिस्पेक्ट के साथ कहा जी, मिस्स राइचंद मैं खयाल रखूँगा, फैंक यू फिर सबने डीन राइचंद और मिस्स नीलम राइचंद को डिनर के लिए शुक्रिया कहा और वहाँ से अपने अपने घर के लिए निकल गए घर जाते हुए भी मुक्ता के दिमाग में बस मिहीर और मिस्स नीलम राइचंद के रिष्टे को लेकर ही खयाल चल रहे थे वो एक ही वक्त पर क्यूरियस भी हो रही थी और उसे उन दोनों की सिचुएशन के लिए बुरा भी लग रहा था अब मुक्ता से रहा नहीं गया और उसने किसी से इस बारे में पूछने का सोचा तब ही मुक्ता की नजर अपनी जीप में बैठे प्रकर पर पड़ी हाँ, मुझे लगता है प्रकर को सब कुछ अच्छे से पता होगा मैं उससे ही पूछ लेती हूँ मुक्ता ने मन ही मन में कहा और प्रकर की तरफ बढ़ गई प्रकर, प्लीज क्या तुम मुझे घर तक डॉप कर दोगे? मुक्ता ने प्रकर से सवाल किया ये सुनकर प्रकर ने एक ब्राइट स्मायल के साथ मुक्ता से कहा मिस ब्यूटी, क्या ये भी कोई पूछने की बात है? आ जो, बैठो प्रकर की बात पर हामी भरते हुए मुक्ता जीप में बैठ गई कुछ दूर जाने के बाद, मुक्ता ने डारेक्ट ही प्रकर से अपनी बात पूछ ली प्रकर, क्या तुम जानते हो कि मिहीर नीलम आंटी को इतना नापसंद क्यों करता है? मुक्ता के इस सवाल से प्रकर बिलकुल भी हैरान नहीं लग रहा था जब डिनर के वक्त उसने देखा कि मिहीर और मुक्ता के जाने के बाद मिसिस नीलम राइचंद भी उपर गई थी तो उसे इस बात की उम्मीद तो थी कि मिहीर कुछ ना कुछ तमाशा तो जरूर करने वाला था प्रकर ने भी मुक्ता के सवाल की तरह ही उसका जवाब डाइरेक्ट अंदाज में दिया अब जब कि तुम मुझसे ये क्वेशन कर रही हो तो मैं अज्यूम करता हूँ कि तुम्हे ये पता होगा कि नीलम आंटी मिहीर की स्टेप मॉम है प्रकर की इस बात पर मुक्ता ने हा में अपना सर हिला दिया प्रकर ने फिर अपनी बात को कॉंटिन्यू करते हुए कहा वैसे तो नीलम आंटी बहुत केरिंग है और उन्हें मिहीर से बहुत लगाव भी है लेकिन मिहीर को लगता है कि नीलम आंटी के वज़़े से उसकी हैपी फामली टूट गई है जब मुक्ता ने प्रकर की कही ये बात सुनी वो कन्फ्यूज लगने लगी अपने आप ही उसके चहरे पर सवाल या एक्स्प्रेशन आ गए प्रकर ने मुक्ता की आखों में दिख रहे इन सवालों को नोटिस कर लिया था अपनी बात को एक्स्प्लेइन करते हुए प्रकर ने कहा मिस्स ब्यूटी, मिहीर का ये फामली मैटर थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है वैसे तो मैं किसी से इस बारे में बात नहीं करता हूँ लेकिन तुम मेरे भाई की गॉर्फरंड हो तो तुम्हें बताने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी मिहीर के मॉम डाट का डिवोर्स हो गया है प्रकर की कही ये बात मुक्ता को शौक्ट कर चुकी थी भले ही मुक्ता ये जानती थी कि नीला मांटी मिहीर की मॉम नहीं थी लेकिन वो इस बात का अंदाज़ा भी नहीं लगा पाई कि मिहीर की मॉम के साथ क्या हुआ होगा प्रकर ने फिर अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए कहा मिहीर की मॉम अब अकेली रहती है उन्होंने मिहीर को टीन सर के साथ रहने के लिए कन्विंस किया था प्रकर की कही ये बात सुनने के बाद मुकता को सारा मैटर समझ में आ गया मिस ब्यूटी मैं जानता हूँ कि मिहीर में कई सारे फ्लॉज हैं लेकिन उन सब के पीछे कई सारे रीजन्स भी हैं इसलिए तुम उसे समझने की कोशिश करो अपनी ये बात कहते हुए प्रकर ने जीप रोग दी मुकता ने देखा कि वो अपनी घर की गली के कोने पर थी मुकता ने प्रकर की बात पर हामी भरी और बोली हाँ प्रकर मैं उसे समझने की पूरी कोशिश करूँगी हम दोनों के बीच में प्रॉब्लम्स चल रही हैं मुकता ने कहा और जीप से नीचे उतर गई प्रकर ने भी उसे बाई कहा और वहाँ से निकल गया अगले दिन की अल्मस्ट सारी क्लासस भी खत्म हो चुकी थी लेकिन अभी तक मिहीर ने मुकता से कुछ बात नहीं की थी जब मुकता ने वक्त की तरफ देखा तो वो बुरा फील करने लगी आज कभी पूरा दिन चला गया लेकिन अब तक मीरी और मिहीर की कोई प्रॉब्लम सॉल्फ नहीं हुई है यहां तक कि मिहीर तो मेरी तरफ देख भी नहीं रहा मुकता ने मन ही मन में कहा जब वो मिहीर के बारे में सोचने में बिजी थी क्लास में प्रोफेसर देखशित आ गए स्टूडंस जैसे कि आप सब जानते ही होंगे कि नोटिस बोर्ट पर आपके सेकंड सेमेस्टर का टॉइम टेबल लगा दिया गया है जैसे कि उसमें मेंचिन किया गया है अगले मंडे से आप सब के एक्जाम्स शुरू हो रहे है प्रोफेसर देखशित की कही इस बात को सुनने के बाद मुकता का ध्यान मिहीर से हट गया और एक्जाम्स पर रुख गया प्रोफेसर दीक्षित ने अपनी बात को कॉंटिन्यू करते हुए कहा उनकी ये बात सुनकर पूरे क्लास में आवाजे शुरू हो गई एक्जाम्स के नाम से सब ही नर्वस हो रहे थे इस पॉइंट पर मिहीर के पास बैठे प्रकर को अपनी की हुई अच्छाई पर पच्चतावा हो रहा था मायरा और रिशान को छोड़ कर सब ही एक्जाम्स के नाम से पैनिक करने लगे थे यहाँ तक के जो मुक्ता हमेशा से टॉपर ही थी एक्जाम्स के बारे में सुनकर आज उसके भी पसीने जूट रहे थे इस चीर लीडिंग कोर सिक्स डेज डिटेंशन के चक्कर में तो मैंने सही से पढ़ाई ही नहीं की है पता नहीं मैं इस सेमेस्टर में क्या करने वाली हूँ अगर मेरे मांक से अच्छे नहीं आए तो घर पर तो मेरी अच्छी बैंट बजने वाली है आज कर जाने के बाद मुझे अच्छे से पढ़ना होगा नहीं तो मंडे के पेपर में मैं पास भी नहीं हो पाऊंगी एक्जाम्स के इस फीवर ने मुक्ता के दिमाग से मिहीर का खयाल कहीं दूर निकाल फेका था जैसे ही क्लास खत्म होने की बेल बजी और प्रोफेसर दिक्षित क्लास से बहार निकले मुक्ता तुरंत अपने घर के लिए निकल गई जब प्रकर ने देखा कि आज मुकता किसी से बाई कहे बिना ही निकल गई थी, वो सप्राइस्ट हो गया प्रकर ने मिहीर से पूछा, बाई, कहीं तुम्हारा और मिस प्यूटी का प्रेकप तो नहीं हुआ है उसके इस सवाल से मिहीर दंग रह गया